तूरी तंद हाडी सब वेच वटके लंबड़ा थे शाहां दा हिसाब कटके कच्छे मार वंजली अनन्द शागया मार दा दमामे जट मेले आ गया मार दा दमामे जट मेले आ गया एवन पंजाबी चैनल दी समुची टीम बनों वसाखी दियां बहुत बहुत मुबारका और जिमेत उसी जान दे हो के वसाखी देस पवितर तिहार दे बेच साहिब शीरी गुरु गोबिन सिंग जी महाराज ने खालसा पंथदी साजना कीती है खालसा पंथदी साजना 1699 में बेच शिरी अनंद पुर साव विखे कीती है और पंज प्यारया नूं अमरित शिका के खालसा पंथदी साजना कीती गई है और इस मौके ते जिते जिते पंजाबी जिते जिते भी वसे वो अपने हिसाब दे नार वसाखी दे इस पवितर ति इहार नूं मनावन विच लगे होएने उते ही पंजाब दे मुखमंतरी केप्टन अमरिंदर सिंग जी ने भी खालसा पंथ दे साजनादे वसाखी दिया दुनिया पर विच वास्टे पंजाबिया नूं भी मुवारकां डितिया ने ता जो पंजाब अते पंजाबिय दा परत उन्हानने याद कीता है के सिख्खां दे दसमे गुरू श्री गुरू गोविन सिंग जी बलू सोडां सो नडे इन्मे दे बेचे इस पवित्तर दे हाडे ते वक्ष वक्ष जात्तां दे लोकां बेचो पंज प्यारयानों चुण के अमरिदी दात बक्षी सी श्री अनन्दपुर साभी के खालसा पंथ दी साजना कीती उन्हाने किया कि खालसा पंथ दी साजना नाड एक समानता वादी समाई दी नहीं रखी गई हते इस ते नाड सानों मनुखता लई आपसी पाईचारक सांज अते प्यारदा संदेश भी दि अनन्दव गुर्बानी दा अनन्दव लें दियाने और दोस्तों दूसरे पासे जे गल करिये थे पंजाब दे मुकमंत्री कैप्टनम रिंदर सिंग जी ने पंजाब दे मेनत कस जड़े किसान ने अपनी मेनत नाड उगाई फसल दी वाड़ी दी शुरू कर देने और इस मौके ते मुकमंत्री ने लोका नू इते हासक दे हाडे संबंदी सांज प्यार नू बदाउन दे विच भी उनाने एहम गल्ना कहियाने और उना दा कहना है कि इस ते हार नू अपन नू र हालसा देवस्तियां बहुत-बहुत मुबारिकां मैं अपने ए मोड्या थे गोड्या तो बहुत दूखी सी मेरे लगता तो ना फिरना वी एना उखो हैसी मैं दास भी दे सागदा पर जातो मैनू फी रिलिफ मेरे है टाई तिन में ने इस्ते माल कर दो बाद गोड्य वी हो के मोड्य वी हो के जी तुसी भी किसे इस तरह दी बिमारी तो परिशान हो ते बेस बेस चिज़क हो के इस तो इस्ते माल करो सिर्फ टाई तिन मेने एक सो पच्ची बिमारियां तक ने इलाज कर सकते हैं फी रिलिफ हमेशा याद रखो बस कुस दिना तो मैंनू बालां दी बड़ी समस्या सी मेरे बाल चड़ने शुरू होगे सी मैनू मेरे दोस्तने ओयल फी रिलीफ वाले दस्या मैं यह तेल तेनकमी ने लाना अपने शर्ते एपलाई कीता है यह बिल्कुल आयूरवेदिक तेल है यह कोई साइड इफेक्ट नहीं है ते मेरे बाल जड़े गंज कर दे हैं कि ती सोसाइटीज बैठे है कि कोई मजाक ना कर रहा है पर थैंक्स टू फ्री लीफ जिनने मेरे एक कॉंफिडेंस बेल्ट किता जिनने लगानाल मैं मार्केट शुन बड़ा ही कॉंफिडेंट हां और इधना मैंनू बड़ा फैदा होया ते मिनू सर्वैकल दी दिक्कस से तो उधनाल मैंनू बड़ा रलीफ मिल्या यह यूज करो ते मैं प्रैक्टिकल यूज कर रहे है